हेलो एवरीवन, FINALRevision में आपका स्वागत है और मैं हूं Yash. आज के लेक्चर से हम ART AND CULTURE की बात करना शुरू करेंगे और इस लेक्चर में STHAPATYA कला की बात करेंगे। चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्तूप STHAPATYA के बारे में। तो स्तूप क्या होते हैं? ये बौद्ध STHAPATYA कला का एक अंग है जिनमें गौतम बुद्ध की अस्थियां और अवशेष रखे जाते हैं। स्तूप एक पाली शब्द है जिसका अर्थ होता है ढेर। गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद उनके शरीर को आठ भागों में बांटा गया था, जिन्हें सात कुलों और एक राजा को दिया गया। इनकी यही आठ अवशेष, कलश और संस्कार की राख स्तूपों में संग्रहित की जाती है। स्तूप एक अर्धवृत्ताकार संरचना है जो मेधी या चबूतरे के ऊपर एक उल्टे कटोरे के समान रखी होती है, जिसे ही अंड या एग कहा जाता है। इसके समतल शीर्ष पर एक आयताकार संरचना होती है जिसे हर्मिका कहते हैं, जहां बुद्ध या उनके शिष्य के अवशेष रखे जाते हैं। यह स्तूप का सबसे पवित्र भाग होता है। हर्मिका के मध्य में ही एक यष्टि लगी होती है जिसमें तीन छत्र होते हैं जो श्रद्धा, सम्मान और उदारता या बुद्ध, धम्म और संघ के प्रतीक होते हैं। मेधी के चारों ओर घूमने का स्थान होता है जिसे प्रदक्षिणा पथ कहते हैं। यह पूरी संरचना एक वेदिका से घिरी होती है। वेदिका अलंकृत भी होती है। इसमें ही तोरण द्वार या प्रवेश द्वार होता है जिसका भी अलंकरण होता है। स्तूप प्रायः ईंट और पत्थर से बनाए जाते थे, लेकिन शुंग और सातवाहन राजाओं ने इनमें पत्थर प्रयोग के साथ अलंकरण भी किया। आगे स्तूप चार प्रकार के होते हैं। पहला शारीरिक स्तूप, जिसमें बुद्ध तथा उनके शिष्यों के अवशेष रखे जाते थे, जैसे दांत, केस, अस्थियां आदि। दूसरे हैं पारिभौगिक स्तूप, जिसमें बुद्ध द्वारा उपयोग में लाई गई वस्तुएं जैसे चरण पादुकाएं, भिक्षा पात्र आदि रखे जाते हैं। तीसरे उद्देशिक स्तूप, इसमें वे स्तूप आते हैं जिन्हें गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित स्थानों या उनकी यात्राओं के स्थानों में बनाया गया है। और बुद्ध से संबंधित कुछ प्रमुख स्थान हैं पावा, कुशीनारा, पिपलीवन, कपिलवस्तु, वैशाली, राजगृह, रामग्राम, बेथापीड़ा और अल्लकप्पा। अब कुछ प्रमुख स्तूपों की बात करते हैं। तो सबसे बड़ी संख्या में स्तूप बनवाए थे अशोक ने। अशोक ने सांची में एक बड़ा और दो छोटे स्तूप बनवाए। बड़े स्तूप में गौतम बुद्ध के अवशेष हैं और छोटे स्तूपों में शारिपुत्र और महामोग्गलायन जैसे उनके शिष्यों के अवशेष रखे गए हैं। अशोक ने तक्षशिला में भी एक स्तूप का निर्माण करवाया था। अशोक के समय में ही भरहुत स्तूप में एक वेदिका का निर्माण कराया गया था शुंग शासकों के द्वारा, और उस वेदिका में अलंकरण के रूप में सिक्कों से भरा हुआ रथ, अप्सराओं की प्रतिमा और मगध के शासक अजातशत्रु को बुद्ध की वंदना करते हुए दिखाया गया है। आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के तट पर नागार्जुन कोंडा स्तूप का निर्माण मौर्योत्तर काल में इक्ष्वाकु वंश के शासकों की रानियों ने करवाया था। नागार्जुन कोंडा स्तूप का मुख्य आकर्षण केंद्र है इनके आयक या चबूतरे। स्तूपों में बुद्ध का गृह त्याग या महाभिनिष्क्रमण तथा जातक कथाओं के दृश्य अंकित हैं। आगे सातवाहन वंश के समय अमरावती में स्तूपों का निर्माण हुआ जिसमें अत्यधिक अलंकरण मिलता है।
आगे स्तूपों के बाद चैत्य क्या होते हैं वो भी देख लेते हैं। तो ये गुफा स्थापत्य से संबंधित है। चैत्य बौद्ध धर्म का एक प्रकार का पूजा गृह है। यह एक आयताकार कक्ष के रूप में होता है जिसका अंतिम सिरा अर्धवृत्ताकार होता है। महाराष्ट्र का बना कार्ले चैत्य सबसे बड़ा चैत्य है। आगे देखते हैं विहार क्या होता है। तो विहार धार्मिक स्थापत्य का अंग है जो कि बौद्ध और जैन दोनों धर्मों से जुड़ा हुआ है। विहार भिक्षुओं के निवास के लिए पहाड़ियों को काटकर बनाई गई गुफाएं हैं। उड़ीसा के शासक खारवेल द्वारा उदयगिरी और खंडगिरी की पहाड़ियों पर दो मंजिला रानी गुफा विहार का निर्माण कराया गया था, जो जैन धर्म से संबंधित हैं। इसके अतिरिक्त पश्चिमी भारत में कार्ले, भज, नासिक, जुन्नार और कन्हेरी में भी विहारों का निर्माण हुआ है। अब विभिन्न महत्वपूर्ण चैत्य और विहारों की यदि बात करें तो अशोक ने विहार के रूप में बाराबर पहाड़ी में लोमस गुफा, सुदामा गुफा, कर्ण चौपड़ गुफा और विश्व झोपड़ी गुफा का निर्माण कराया था। साथ ही मौर्य वंश के दशरथ राजा ने नागार्जुनी पहाड़ी में गोपी गुफा, बदथीक गुफा और वापिया गुफा का निर्माण कराया था। ये दोनों ही गुफाएं विहार के रूप में यूज होती थी। तो यही सारी बातें थी स्तूप, चैत्य और विहार स्थापत्य के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मंदिर स्थापत्य की। चलिए सबसे पहले मंदिर स्थापत्य के प्रमुख तथ्यों की बात करते हैं। पहला है अधिष्ठान। यह चबूतरे नुमा संरचना होती है जिसे आधार बनाकर मंदिरों का निर्माण किया जाता है। नागर शैली में हमें देखने मिलता है कि अधिष्ठान एक आवश्यक तथ्य है, जबकि द्रविड़ शैली में यह आवश्यक नहीं होता। दूसरा तत्व है गर्भगृह। यह मंदिर का सर्वाधिक पवित्र भाग है जिसमें किसी देवी देवता की प्रतिमा स्थापित की जाती है। द्रविड़ शैली में यह आयताकार जबकि नागर शैली में यह वर्गाकार होता है। अगला आता है शिखर। यह गर्भगृह के ऊपर निर्मित संरचना है। नागर शैली में शिखर रेखीय होते हैं और शीर्ष पर आमलक की संरचना होती है, जबकि द्रविड़ शैली में शिखर पिरामिड नुमा होते हैं और शीर्ष पर निर्मित संरचना को स्तूपिका कहा जाता है। आगे है परकोटा। ये मुख्यतः द्रविड़ शैली के मंदिरों की विशेषता है जिसमें मंदिर एक दीवार या परकोटे से घिरे होते हैं। ये सामान्यतः नागर शैली के मंदिरों में नहीं देखने मिलते। आगे है गोपुरम। यह भी द्रविड़ शैली में होता है। ये मुख्यतः प्रवेश द्वार है। यह अत्यंत विशाल और अलंकृत होते हैं। गोपुरम की यह विशालता तत्कालीन आर्थिक राजनीतिक समृद्धि को दर्शाती है। तो ये थे तत्व मंदिर शैली के। अब विभिन्न प्रकार की मंदिर निर्माण की शैलियों की बात करते हैं। पहली है नागर शैली। नागर शैली उत्तर में हिमालय से लेकर मध्य भारत के विंध्याचल पर्वत तक देखने मिलती है। नागर शैली में मंदिर चतुष्कोणीय होते हैं। गर्भगृह वर्गाकार और मंदिर का शिखर रेखीय तथा शीर्ष पर आमलक की संरचना होती है। मंदिरों में मंडप और प्रदक्षिणा पथ भी होता है। उड़ीसा में बने मंदिर शुद्ध नागर शैली का प्रतिनिधित्व करते हैं।
इसके बाद है द्रविड़ शैली के मंदिर। ये मंदिर कृष्णा नदी घाटी से कन्याकुमारी के मध्य के क्षेत्र में मिलते हैं। इस शैली में अष्टकोणी संरचना से युक्त मंदिर होते हैं, जिनका गर्भगृह आयताकार और शिखर पिरामिड नुमा होता है। इनके शीर्ष पर स्तूपिका पाई जाती हैं। द्रविड़ शैली के मंदिर सामाजिक आर्थिक गतिविधियों में संलग्न होते हैं। ये मंदिर उत्पादन और व्यापार में हिस्सा लेते हैं, विभिन्न वस्तुओं के निर्माण और आर्थिक गतिविधियों के संदर्भ में कर्ज भी देते हैं तथा उस पर ब्याज प्राप्त करते हैं। इस तरह ये बैंकिंग गतिविधियों से युक्त मंदिर हैं। साथ ही द्रविड़ मंदिर सामाजिक उत्सव, विवाह जैसे कार्यों का केंद्र भी होते हैं, इसीलिए मंदिर का आकार विशालकाय होता है। इसके बाद आते हैं बेसर शैली के मंदिर। मंदिर निर्माण की बेसर शैली नागर और द्रविड़ शैलियों का मिश्रण है। यह शैली विंध्य पर्वतमाला से लेकर कृष्णा नदी के मध्य के क्षेत्र में पाई जाती है। बेसर शैली के प्रमुख मंदिर चालुक्य, राष्ट्रकूट और होयसल वंश के शासकों द्वारा संरक्षित थे। होयसल शासकों द्वारा मैसूर के हेलविडो में बनवाया गया होयसलेश्वर मंदिर उल्लेखनीय है। अब आगे बात करते हैं कि मंदिर वास्तुकला का विकास किन चरणों में हुआ। इसके चार चरण हैं। इसमें पहले चरण में मंदिरों में शिखर नहीं होते थे। मंदिर एक सिर्फ छोटे कमरे के समान होता था। इसमें मंदिर संख्या सत्रह और मध्य प्रदेश का सातवीं सदी में बना कंकाल देवी मंदिर इसके उदाहरण है। दूसरे चरण के मंदिरों में अब आधार ऊंचा होने लगा था, मतलब अधिष्ठान बनने लगे थे मंदिरों में, और जालियां तथा प्रदक्षिणा पथ का निर्माण भी हुआ। इसका उदाहरण है मध्य प्रदेश के नचना कुठार में बना पार्वती मंदिर। आगे तीसरा चरण आता है जिसमें शिखर बनना प्रारंभ हो गया था और पंचायतन शैली के मंदिरों का विकास होने लगा था। इसका उदाहरण है देवगढ़ उत्तर प्रदेश का दशावतार मंदिर। आगे चौथे चरण में मंदिरों का आयताकार आधारतल बनने लगा जिसकी लंबाई ज्यादा होती थी, जैसे कि टेर मंदिर सोलापुर में। चलिए अब विभिन्न शैलियों के मंदिर किस किस समय में बने, किस किस शासक के शासन में बनाए गए, इसकी बात करते हैं। सबसे पहले आता है गुप्तकालीन मंदिर STHAPATYA. भारत में मंदिर निर्माण की शुरुआत गुप्तकाल से ही होती है। गुप्तकालीन मंदिरों का निर्माण एक ऊंचे चबूतरे में चारों ओर चढ़ने के लिए सीढ़ियों के साथ किया जाता था। मंदिर के भीतर गर्भगृह होता था जहां देवी देवता की मूर्ति स्थापित की जाती थी। गर्भगृह में एक प्रवेश द्वार होता था जो अलंकृत होता था। इसके चारों ओर प्रदक्षिणा पथ होते थे। मंदिर की छत प्रायः समतल होती थी, किंतु कुछ मंदिर शिखर युक्त भी बनने लगे थे, जैसे देवगढ़ का दशावतार मंदिर। मंदिर मुख्यतः पत्थर से बनते थे, किंतु कुछ मंदिर ईंट के भी बने हैं, जैसे कानपुर का भीतर गांव मंदिर और छत्तीसगढ़ का सिरपुर में बना मंदिर। मंदिर के भीतर का भाग सादा होता था और चौखट पर शंख का चिन्ह बना होता था। गुप्तकालीन प्रमुख मंदिरों में मध्य प्रदेश में बना तिगवा का विष्णु मंदिर और नचना कुठार का पार्वती मंदिर उल्लेखनीय है। ये था गुप्तकालीन मंदिर STHAPATYA.
अब मंदिर STHAPATYA के उड़ीसा स्कूल की बात करते हैं, मतलब उड़ीसा मंदिर समूह की। इसमें सभा भवन को जगमोहन कहते थे, अधिष्ठान को पिष्ट कहा जाता था, शीर्ष को मस्तक कहते थे, शिखर को गंडी कहते थे और गर्भगृह को देवल या देउल कहा जाता था। उड़ीसा स्कूल में भी शिखर के अनुसार मंदिर दो प्रकार के हैं। पहला है रेखा या पीड़ा देउल, जिसमें विष्णु, शिव और सूर्य की मूर्तियां होती थीं, और दूसरा है खाखरा देउल, जिसमें चामुंडा या दुर्गा की मूर्ति होती थी। अब प्रमुख मंदिर इस प्रकार हैं उड़ीसा स्कूल के। भुवनेश्वर में लिंगराज मंदिर का निर्माण सातवीं सदी में ययाति केसरी के द्वारा किया गया था। कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण तेरहवीं सदी में गंग वंश के शासक नरसिंह देव प्रथम ने कराया था। यह मंदिर घोड़े द्वारा खींचे जाने वाले विशाल पहियों वाले सूर्य देव के आकाश रथ की परिकल्पना पर बना है। मंदिर के अंदर अलंकरण मिलता है जो पृथ्वी में जीवन के आनंद और सूर्य की ऊर्जा देने की शक्ति को दर्शाता है। सूर्य मंदिर को ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है। आगे पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण 1110 ईस्वी में अवंती वर्मन चोडगंग ने किया था। इनके अलावा चार धामों में से एक बेताल देउल मंदिर आठवीं सदी में निर्मित हुआ, जो चामुंडा देवी का मंदिर है। अब आगे बात करते हैं खजुराहो मंदिर समूह के बारे में। ये चंदेल शासकों ने दसवीं सदी में खजुराहो के समीप नागर शैली में मंदिर बनाए, जो कि शैव, वैष्णव और जैन धर्म से संबंधित है। खजुराहो मंदिर समूह के बारे में एक विद्वान फर्ग्यूसन ने कहा था कि खजुराहो के मंदिर सांप्रदायिक सौहार्द की प्रेरणा से निर्मित हुए हैं। इनकी विशेषताएं इस प्रकार हैं कि यहाँ मंदिरों का निर्माण खुले स्थान पर हुआ है, इसके चारों ओर कोई दीवार नहीं मिलती। यह मंदिर बलुआ पत्थरों से बने हुए हैं। एक ऊंचे अधिष्ठान पर बनाए गए मंदिर अत्यंत भव्य शिखर और जालीदार खिड़कियों से निर्मित हैं। मंदिर के शिखर पर कलश या आमलक की संरचना मिलती है और यहाँ गर्भगृह के प्रवेश द्वार को सजाया गया है। खजुराहो में पंचायतन शैली से मंदिर निर्मित हुए हैं, जिसमें एक मुख्य मंदिर होता है और उसके चारों कोनों में अन्य मंदिर होते हैं। खजुराहो के प्रमुख मंदिर में पहला है लक्ष्मण मंदिर, जो दसवीं सदी में बना। इसे यशोवर्मन ने बनवाया था, जिसमें वेंकट विष्णु के तीन मुख हैं। इसके गर्भगृह में पंचरत्न उपस्थित हैं, मतलब पांच देवी देवता या इनके शिखर में पांच सीढ़ियां निर्मित हैं। अगला खजुराहो का मंदिर है पार्श्वनाथ मंदिर। यह भी दसवीं शताब्दी में बना था। यह राजा ढंग ने बनवाया था। ये जैन मंदिर है। पार्श्वनाथ मंदिर की बाहरी दीवार में वैष्णव धर्म की नक्काशी मिलती है। खजुराहो में अगला मंदिर आता है विश्वनाथ मंदिर। यह भी दसवीं सदी में राजा ढंग के द्वारा ही बनवाया गया था। ये शिव मंदिर है। अगला मंदिर आता है कंदरिया महादेव मंदिर। यह ग्यारहवीं सदी में बना था, जो शिव का मंदिर है। यह खजुराहो का सर्वोत्तम मंदिर माना जाता है। इन मंदिरों के अलावा खजुराहो में चतुर्भुज मंदिर भी उपस्थित है।
अब अगला मंदिर समूह है गुजरात या राजस्थान के मंदिर। इन्हें मंदिरों का सोलंकी स्कूल भी कहा जाता है। इनका निर्माण सोलंकी शासकों ने ही करवाया था। सोलंकी स्कूल के प्रमुख मंदिर हैं राजस्थान में आबू पर्वत के पास स्थित दिलवाड़ा जैन मंदिर, जो नागर शैली में बना है। इस मंदिर का निर्माण सोलंकी शासक भीम प्रथम के मंत्री विमल शाह ने करवाया था। मंदिर में बने गुंबद और प्रवेश द्वार अत्यंत आकर्षक हैं। प्रवेश द्वार पर नौ ग्रहों का अंकन इसकी उल्लेखनीय विशेषता है। यह मंदिर संगमरमर से बना है। मंदिर की छत के केंद्रीय भाग में बने हुए कोष्टक मेहराब की संरचना जैसे प्रतीत होते हैं, लेकिन ये वास्तविक मेहराब नहीं है। अब इसके अलावा गुजरात में बलुआ पत्थर से बना हुआ मंदिर भी उल्लेखनीय है, जिसे मोढेरा का सूर्य मंदिर कहते हैं। इसे ग्यारहवीं सदी में भीम फर्स्ट ने ही बनवाया था। मोढेरा के सूर्य मंदिर में सूर्यकुंड, गूढ़ मंडप, सभा मंडप आदि मौजूद हैं। सभा मंडप की छत्र और स्तंभ नक्काशीदार है। इसमें चार द्वार हैं तथा तालाब भी उपस्थित हैं। अब सोलंकी स्कूल की कुछ विशेषताएं इस प्रकार हैं कि यहाँ दीवारों में अलंकरण मिलता है, जलाशय नहीं मिलते, बलुआ, काले पत्थर और संगमरमर आदि का प्रयोग किया जाता है। ये था सोलंकी स्कूल के मंदिर। चलिए अब नागर शैली के बाद बात करते हैं दक्षिण भारत की शैली, मतलब द्रविड़ शैली के मंदिरों की। इसमें सबसे पहले बात करेंगे पल्लव वंश के मंदिरों की। अब पल्लवों ने वास्तुकला को काष्ठ कला से मुक्त किया और पहाड़ियों को काटकर मंदिर निर्माण की नई शैली विकसित की थी। पल्लव शासकों के नाम पर मंदिर निर्माण की चार शैलियां विकसित हुईं। पहला है महेंद्र वर्मन शैली। इसमें मुख्यतः चट्टानों को काटकर मंदिरों का निर्माण किया जाता था। यहाँ मंदिरों को मंडप कहा जाता था और मंडप साधारण होते थे, जिसके पिछले भाग में गर्भगृह बना होता था। यहाँ बने हुए पंच पांडव गुफा मंदिर में एक तरफ कृष्ण को गोवर्धन पर्वत उठाए हुए दिखाया गया है तो दूसरी तरफ उन्हें गाय दोहते हुए भी दिखाया गया है। महेंद्र वर्मन शैली के प्रमुख मंदिर हैं भैरव कुंड मंदिर और नंदवल्ली का अनंत शयन मंदिर। पल्लव वंश के मंदिरों में अगली शैली आती है मामल्ल शैली, या फिर इसे नरसिंहवर्मन प्रथम की शैली भी कहा जाता है। नरसिंहवर्मन के समय से जिन मंदिरों का निर्माण किया गया उन्हें रथ मंदिर कहा गया। ये एकाश्म या मोनोलिथिक होते थे। ये एक ही पहाड़ी को काटकर बनाए जाते थे। अब इन रथ मंदिरों को सामूहिक रूप से सप्त पगोड़ा भी कहा जाता है। इनमें सबसे बड़ा रथ मंदिर है धर्मराज रथ मंदिर। इन सभी में नरसिंहवर्मन प्रथम की मूर्ति बनी हुई है। इनमें द्रौपदी रथ मंदिर सबसे छोटा है। इसके अतिरिक्त अर्जुन रथ, भीम रथ, गणेश रथ, नकुल सहदेव रथ आदि प्रमुख आठ रथ मंदिरों में से एक हैं। मामल्ल शैली के मंदिरों में वाराह मंडप, महेश मंडप और पंच पांडव मंडप जैसे मंडप मंदिर स्थित हैं। वाराह मंडप को गुफा खोदकर और पंच पांडव मंदिर को गुफा काटकर बनाया गया है।
पल्लव वंश के मंदिरों की अगली शैली आती है राजसिंह शैली। ये सातवीं शताब्दी में बने मंदिर हैं, जिन्हें नरसिंहवर्मन द्वितीय के द्वारा बनाया गया है। इस शैली में ईंट और पत्थर से बने मंदिर आते हैं, अतः अब इमारती मंदिर बनने लगे थे। यहाँ के प्रमुख मंदिर हैं कांचीपुरम का कैलाश मंदिर, वेंकट पेरुमल मंदिर जिसमें भगवान विष्णु तीन मुद्राओं में उपस्थित हैं तथा यहाँ एक हज़ार स्तंभ वाला हॉल भी उपस्थित है। कांचीपुरम के कैलाशनाथ मंदिर में शिव पार्वती की नृत्य प्रतियोगिता को दर्शाया गया है। आगे आता है महाबलीपुरम में स्थित शौर्य का मंदिर। ये समुद्र तटीय मंदिर है जो सबसे पहला संरचनात्मक मंदिर है और शौर्य का मंदिर ग्रेनाइट से निर्मित है। इसे यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में भी शामिल किया गया है। ये सभी मंदिर बनवाए थे नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। अब पल्लव वंश की अगली शैली है नंदी वर्मन शैली। इस समय अत्यंत छोटे मंदिर बनने लगे थे, मतलब यह पल्लवों की राजनीतिक स्थिति में कमजोरी को दर्शाता है। अब पल्लवों के बाद बात करते हैं चोल वास्तुकला की। तो चोल वंश से संबंधित मंदिर भी द्रविड़ स्थापत्य कला के ही हैं। यहाँ द्रविड़ शैली का पूर्ण विकास देखा जाता है। चोलों ने दसवीं ग्यारहवीं सदी में दक्षिण भारत में एक विशालकाय साम्राज्य का निर्माण किया था। इसी विशालता को दर्शाने के लिए वे मंदिरों का निर्माण करते थे। ये मंदिर पिरामिड नुमा शिखर और विशालकाय गोपुरम वाले होते थे। चोल वंश के कुछ प्रमुख मंदिर इस प्रकार हैं। पहला विजयालय मंदिर, जिसमें वृत्ताकार गर्भगृह है, वर्गाकार प्रदक्षिणा पथ है और चार मंजिला विमाएं हैं। इसके बाद आता है तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर, जिसे राजराज प्रथम ने बनवाया था। इसमें दो गोपुरम उपस्थित हैं और विमान की ऊंचाई 60 मीटर की है। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर भी ग्रेनाइट से बना हुआ है और इसी से प्रेरित होकर आगे चलकर गंगई कुंड चोलपुरम का भी बृहदेश्वर मंदिर बना, जिसे राजेंद्र चोल प्रथम ने बनवाया था। यह भी एक मोनोलिथिक स्ट्रक्चर है। इसमें बनी हुई विशालकाय नंदी की प्रतिमा भारत की दूसरी सबसे बड़ी नंदी की प्रतिमा है। पहली प्रतिमा तो लेपाक्षी मंदिर की है, लेकिन वो चोल वंश ने नहीं बनवाया था। चोल वंश का है गंगई कुंड चोलपुरम का बृहदेश्वर मंदिर। चोल शासकों के मंदिरों को देखकर विद्वान फर्ग्यूसन कहता है कि चोल कलाकार राक्षस की तरह सोचते थे और जौहरियों की तरह तराशते थे। अब चोल वंश के बाद आता है विजयनगर मंदिर स्थापत्य। अब विजयनगर साम्राज्य का उद्भव 1336 ईस्वी में हुआ था, जो कृष्णा तुंगभद्रा नदी के क्षेत्र में विस्तारित था। इसकी राजधानी हम्पी थी, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे है। यहाँ शासक कृष्ण देवराय के समय बना विट्ठल स्वामी मंदिर उल्लेखनीय है। विजयनगर मंदिर निर्माण कला में गोपुरम को राय गोपुरम कहा जाता था। साथ ही मंदिरों में अम्मन मठ और कल्याण मंडप उल्लेखनीय संरचनाएं हैं। अम्मन मठ किसी देवी को समर्पित है, जबकि कल्याण मंडप विशालकाय सभा भवन होता है जिसमें सैकड़ों स्तंभ होते हैं।
अब विजयनगर साम्राज्य के शासक हिंदू धर्म के अनुयायी थे, अतः इन्होंने मंदिर निर्माण को प्रोत्साहित किया। इनकी राजधानी हम्पी में बना विरूपाक्ष मंदिर बहुत विशाल है। अब विजयनगर राज्य ने ही आंध्र प्रदेश के लेपाक्षी मंदिर का निर्माण कराया था और यहीं पर भारत के सबसे विशालकाय नंदी की प्रतिमा मौजूद है। अब विजयनगर साम्राज्य के बाद नायकों का उदय हुआ और नायकों ने भी मंदिरों का निर्माण कराया, जिसमें सत्रहवीं सदी के मध्य तिरुमलई नायक के काल में सुंदरेश्वर मंदिर और मीनाक्षी मंदिर का निर्माण हुआ। सुंदरेश्वर मंदिर शिव को समर्पित है, जबकि मीनाक्षी मंदिर देवी मीनाक्षी के रूप में शिव की पत्नी को समर्पित है। इन मंदिरों को मीनाक्षी मंदिर के नाम से ही जाना जाता है। मीनाक्षी मंदिर का निर्माण तमिलनाडु के मदुरै नगर में वेगई नदी के दक्षिण में हुआ। मीनाक्षी मंदिर की दीवारों और स्तंभों पर अनेक आकृतियाँ बनी हुई हैं। इन मंदिरों के पास एक विशाल सरोवर है। यह मंदिर सामाजिक आर्थिक गतिविधियों का केंद्र है। मीनाक्षी मंदिर का गोपुरम भारत में सबसे विशाल गोपुरम है। तो ये थी मंदिर निर्माण की द्रविड़ वास्तुकला शैली। चलिए अब बात करते हैं बेसर शैली के प्रमुख मंदिरों के बारे में। बेसर शैली नागर और द्रविड़ शैली का मिश्रण है। इसमें कला का प्रमुख केंद्र चालुक्य वंश के अंतर्गत आने वाले ऐहोल और वातापी नगर हैं। बेसर शैली में मुख्यतः विमान और मंडप पर जोर दिया गया है। यहाँ पर खुला प्रदक्षिणा पथ मिलता है और स्तंभ, घाट और द्वार पर भव्य अलंकरण मिलता है। ये सामान्यतः कर्नाटक स्कूल में देखने मिलता है। चालुक्य शासन के अंतर्गत ऐहोल के लगभग सत्तर मंदिरों का निर्माण हुआ, जिसमें चालुक्य शासक पुलिकेशिन द्वितीय के मंत्री रवि कीर्ति द्वारा बनवाया गया मैगुती जैन मंदिर उल्लेखनीय है। इसी तरह वातापी गुफा में शिव, विष्णु और जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ से संबंधित मंदिर बने हुए हैं। चालुक्य मंदिरों में प्रमुख है हम्पी का विरूपाक्ष मंदिर। ये पटकल कस्बे में सातवीं सदी में बना। इसमें चारों दिशाओं में मंडप हैं। ये रानी लोकम देवी द्वारा बना है। ये कांचीपुरम के मंदिर की एक नकल है। इसके अलावा चालुक्यों में संगमेश्वर मंदिर बना, फिर विजयादित्य सत्याग्रह द्वारा तीन मंजिला मंदिर का निर्माण कराया गया। आगे पापनाथ मंदिर सबसे पहला बेसर शैली का मंदिर था, जिसमें रामायण, महाभारत आदि का उल्लेख मिलता है। इनके अलावा मल्लिकार्जुन मंदिर है, जो त्रिलोकी महादेवी द्वारा बनवाया गया था। पापनाथ मंदिर, मल्लिकार्जुन मंदिर, संगमेश्वर मंदिर, ये सभी कर्नाटक के पटकल में स्थित हैं। अब बेसर शैली में चालुक्यों के बाद राष्ट्रकूट शासन में भी मंदिरों का निर्माण हुआ। इसमें महाराष्ट्र के औरंगाबाद में एलोरा में राष्ट्रकूट शासक कृष्ण फर्स्ट ने कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण कराया, जिसमें द्रविड़ शैली के शिखर, मंडप और गोपुरम स्थित हैं। इस मंदिर की खास विशेषता यह है कि यह एक मोनोलिथिक स्ट्रक्चर है और पहाड़ी को ऊपर से नीचे की ओर काटकर बनाया गया है। यहाँ पर ब्राह्मण, बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित गुफा मंदिर बने हैं।
राष्ट्रकूटों के समय बॉम्बे के निकट एलिफेंटा गुफा मंदिर का भी निर्माण हुआ था। यह मंदिर शिव को समर्पित है। शिव के यहाँ तीन मुख बने हुए हैं। अब एलिफेंटा की अधिकांश गुफाएं तो शिव को समर्पित हैं, लेकिन साथ ही यहाँ बौद्ध धर्म से संबंधित गुफाएं भी हैं। इन्हें विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। तो ये थी सारी बातें मंदिर स्थापत्य कला के बारे में। अब अगले टॉपिक में बात करते हैं इंडो इस्लामिक स्थापत्य के बारे में। इंडो इस्लामिक शैली की सर्वप्रथम विशेषता त्रावियत और अर्कुएट शैली का सुंदर समन्वय है। अब इसमें भारतीय शैली है त्रावियत, जिसमें वल्ली और शहतीरों का प्रयोग भवन निर्माण में होता है और अलंकरण के लिए फूल पत्ती का प्रयोग किया जाता है। दूसरी तरफ इस्लामिक शैली में आती है अर्कुएट शैली, जिसमें गुंबद और मेहराबों के माध्यम से भवनों का निर्माण होता है। साथ ही सजावट के लिए अरबश्क पद्धति का यूज होता है। अरबक्स पद्धति में अरबी लिपि में लिखी हुई कुरान की पंक्तियों के साथ फूल पत्तियों के माध्यम से भवनों की सजावट की जाती है। यह इस्लामिक स्थापत्य कला की खास विशेषताएं हैं। अब इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला में गुंबद और मेहराब की संरचना ने भवनों में विशाल सभा भवन के निर्माण को सरल बना दिया है। इसके होने से अब बड़े-बड़े स्तंभों का निर्माण नहीं करना पड़ता। इससे भवनों में विशालता और भव्यता तथा मजबूती आती है। ये गुंबद और मेहराब इस्लाम की देन नहीं है, बल्कि गुंबद और मेहराबों की आरंभिक संरचना प्राचीन काल के रोम में मिलती थी और इसे भारत में लाने का श्रेय कुषाणों को जाता है। लेकिन तुर्की शासकों ने यहाँ पर इस पद्धति को लोकप्रिय बनाया। इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला में भवन निर्माण सामग्री में पत्थरों का खूब प्रयोग किया जाता है। पत्थरों को आपस में जोड़ने के लिए चूना पत्थर और जिप्सम का प्रयोग करते हैं। अब क्या होता है कि इस्लाम में प्राणियों का चित्रण नहीं किया जाता, इसलिए अलंकरण के लिए ज्यामितीय प्रतीक तथा फूल पत्तियों से अलंकरण होता है, जहां पर कमल तथा घंटे का प्रयोग सामान्यतः देखने मिलता है। इस तरह इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला में धार्मिक तथा धर्मनिरपेक्ष दोनों ही पहलू देखने मिलते हैं। चलिए अब विभिन्न काल में शासकों के द्वारा जिन इंडो इस्लामिक स्थापत्य की स्थापना की गई उनके बारे में देखते हैं। सबसे पहले दिल्ली सल्तनत काल में स्थापत्य कला के विकास को देखते हैं। तो इसमें सबसे पहला आता है इल्बरी काल। कुतुबुद्दीन ऐबक ने चिश्ती सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के सम्मान में कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया था, जिसे सुल्तान इल्तुतमिश ने पूरा किया और फिरोज शाह तुगलक के काल में इसकी मरम्मत भी हुई थी। कुतुब का अर्थ होता है स्तंभ, जो न्याय और संप्रभुता का प्रतीक है। यह मीनार शंकु के आकार का है और कुतुब मीनार के छज्जों में स्टेलेक्टाइट हनीकोमिंग तकनीक का प्रयोग हुआ है। कुतुब मीनार के अलावा ऐबक ने अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का भी निर्माण करवाया था।
इल्बरी काल के बाद आता है खिलजी काल। यहाँ अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में अलाई दरवाजे का निर्माण करवाया। इसमें घोड़े के नाल के आकार की मेहराब बनी हुई है, जिसमें कमल की कली की तरह की झालरें लगी हुई हैं, जिसे मार्शल ने इस्लामिक स्थापत्य कला के खजाने का सबसे बड़ा हीरा कहा है। याद रखना, मार्शल ने कहा है इसे। अलाई दरवाजे की दीवारों पर बनी हुई अलंकृत जालियां अत्यंत ही आकर्षक हैं। अब खिलजी स्थापत्य के बाद आता है तुगलक काल। तुगलक काल में वास्तुकला की नवीन शैलियां सामने आई। इसमें खुरदुरे पत्थर का प्रयोग और तिरछी दीवारों का निर्माण होने लगा, जिन्हें सलामी दीवार कहते हैं। सलामी तुगलक स्थापत्य की खास विशेषता है। सलामी से इमारतों को मजबूती प्रदान की जाती थी। दिल्ली के पास ही तुगलकाबाद में गयासुद्दीन तुगलक द्वारा एक आकर्षक भवन का निर्माण कराया गया, जिसकी प्रशंसा करते हुए इब्न बतूता नामक यात्री कहता है कि सूर्योदय के समय यह इतनी तेजी से चमकता है कि देखने वाले की आंखें टिक नहीं पाती। तो ये था तुगलक काल का स्थापत्य। आगे आता है सैयद और लोदी काल। सैयद वंश के शासन के दौरान बड़ी संख्या में मकबरों का निर्माण किया गया। यहाँ अष्टकोणी मकबरे बहुत फेमस हैं। फिर लोदी वंश के काल में भवनों को बाग के माध्यम से ऊंचे चबूतरों पर बनाया गया और इस निर्माण शैली को चार बाग शैली कहा गया। इस चार बाग शैली का पूर्ण विकास हमें मुगल काल में देखने मिलेगा। अब आगे दिल्ली सल्तनत के बाद कुछ क्षेत्रीय स्थापत्य कलाओं की बात कर लेते हैं। इसमें सबसे पहला है जौनपुर का स्थापत्य। अब दिल्ली सल्तनत से स्वतंत्र होकर ही बना था जौनपुर। इसमें शर्की वंश का शासन था। जौनपुर शिक्षा और वास्तुकला का प्रमुख केंद्र था, इसलिए इसे पूर्व का सिराज भी कहते थे। यहाँ पर मुख्यतः वर्गाकार स्तंभ, तिरछी दीवारें, छायादार मार्ग आदि बने होते थे। साथ ही प्रवेश द्वार की सजावट और उसकी विशालता शर्की शैली की खास विशेषताएं हैं। जौनपुर स्थापत्य में तुगलक स्थापत्य का प्रभाव देखने मिलता है। इसका प्रमुख उदाहरण है अटाला मस्जिद और झंझरी मस्जिद। इसके बाद स्थानीय स्थापत्य में मालवा स्थापत्य आता है, जिसकी प्रमुख विशेषताएं धरातल से प्रवेश द्वार तक बनी हुई भव्य और चौड़ी सीढ़ियां हैं। भवनों में रंगीन पत्थरों का प्रयोग किया जाता था और मीनारों का प्रयोग नहीं होता था। इसमें प्रमुख उदाहरण है अशरफी महल, जहाज महल और हिंडोला महल। आगे आता है बंगाल स्थापत्य, जिसमें मुख्यतः ईंटों का प्रयोग किया जाता था। नुकीले मेहराब बनाए गए। बंगाल स्थापत्य के उदाहरण है अदीना मस्जिद और बड़ा सोना मस्जिद। आगे आता है दक्कन स्थापत्य, जो 14 से 16वीं सदी के मध्य देखने मिलता है। इसमें तुगलक और ईरानी कला का प्रभाव देखने मिलता है। ईरानी कला में गुंबदों का प्रयोग विशेष रूप से किया गया है तथा दक्कन में बीजापुर में मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा, जो कि गोल गुंबद के नाम से जाना जाता है, इसकी खास विशेषता यह है कि इसके अंदर ध्वनि का गुंजन होता है। आगे पंद्रह सौ इक्यानवे में हैदराबाद में चार मीनार इमारत का निर्माण मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने कराया था। तो ये थी कुछ स्थानीय स्थापत्य कला।
चलिए अब आगे बात करते हैं मुगल स्थापत्य कला के बारे में। अब आप हमारे इस channel final revision with Yash के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए और वहाँ पर मुगल वंश के बारे में सर्च कीजिएगा। वहाँ पर मैंने डिटेल में यहाँ के Art And Culture के बारे में बात की है, फिर भी थोड़ा बहुत यहाँ बता देता हूँ मुगल स्थापत्य के बारे में। मुगल स्थापत्य कला इंडो इस्लामिक शैली की सुंदर समन्वित विशेषता है। यहाँ पर द्राविड़ और अर्कुएट स्थापत्य शैली के साथ साथ हमें बौद्ध, जैन तथा ईरानी कला शैली के तत्व भी मिलेंगे। भवनों के निर्माण में बलुआ पत्थर और संगमरमर का प्रयोग किया जाता था। भवनों में बहुमूल्य पत्थरों और हीरे जवाहरातों से कई सजावट उल्लेखनीय है और इसे पिट्रा ड्यूरा कहा जाता है। सबसे पहले पिट्रा ड्यूरा का प्रयोग एतमुद्दौला के मकबरे में आगरा में देखने मिला। इसका निर्माण नूरजहां ने अपने पिता के लिए करवाया था। आगे मुगल स्थापत्य में चारबाग शैली, दोहरे गुंबद का अत्यधिक प्रयोग हुआ है। इसका प्रथम उदाहरण हुमायूं के मकबरे में देखने मिलता है, जिसका निर्माण हाजी बेगम ने कराया था। इसे ताज का पूर्व रूप कहते हैं। यहाँ दोहरे गुंबदों का निर्माण हुआ है। आगे अकबर के काल में आगरा और फतेहपुर सीकरी के अनेक भवनों का निर्माण हुआ। इस निर्माण कार्य में लाल बलुआ पत्थर का अत्यधिक प्रयोग देखने मिला। अकबर ने फतेहपुर सीकरी का निर्माण जहांगीर के जन्म के समय करवाया था। यहाँ बना बुलंद दरवाजा अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बनवाया था। इसी तरह अकबर ने इबादत खाने का निर्माण कराया, जहाँ वह विभिन्न धर्म के लोगों से मिलता था। और यहाँ का जो पंचमहल है वह बौद्ध स्थापत्य कला से प्रभावित है। आगे जहांगीर का काल आता है, जिसमें आगरा के पास सिकंदरा में अकबर का मकबरा बना। यहाँ की दीवारों पर की गई सजावट और निर्मित जालियां उल्लेखनीय हैं। जहांगीर ने लाहौर में मोती मस्जिद और कश्मीर में शालीमार बाग का निर्माण भी कराया था। फिर आगे शाहजहां का काल मुगल स्थापत्य कला का स्वर्णकाल कहलाता है। इस काल में संगमरमर का अत्यधिक प्रयोग देखने मिलता है। शाहजहां ने दिल्ली में लाल किला, जामा मस्जिद आदि का निर्माण कराया। लाहौर में शालीमार बाग बनवाया। शाहजहां ने आगरा का ताजमहल बनवाया, जिसमें पिट्रा ड्यूरा शैली देखने मिलती है। यहाँ चार बाग पद्धति भी विशेषता उल्लेखनीय है। ये जो ताजमहल है ना, इसकी डिज़ाइन उस्ताद अहमद लाहौरी ने तैयार की थी और ईसा खां के नेतृत्व में इसका निर्माण कार्य पूरा हुआ था। हावेल नामक विद्वान ने ताजमहल को नारित्व की एक साकार प्रतिमा कहा है। शाहजहां ने एक मयूर सिंहासन का निर्माण भी करवाया था, जिसमें कोहिनूर हीरा लगा हुआ था। अब आगे औरंगजेब के काल में मुगल वास्तुकला की अवनति हुई, मतलब नीचे गिरा वास्तुकला का क्षेत्र, क्योंकि औरंगजेब का काल प्रशासनिक अस्थिरता का काल था। औरंगजेब ने औरंगाबाद में राबिया उद दौरानी का मकबरा बनवाया था, जिसे ताज की भद्दी नकल कहा जाता है। तो ये था मुगल स्थापत्य।
चलिए अब आगे आज के लास्ट टॉपिक में देखते हैं विभिन्न धर्मों से संबंधित स्थलों के बारे में, जिसमें मस्जिद, गिरजाघर, सिनेगॉन्ग, गुरुद्वारा और अगियारी की बात करते हैं। इसके बाद विक्टोरिया कला या आधुनिक वास्तुकला की भी बात करेंगे। तो सबसे पहले आता है मस्जिद Sthapatya के अंग। इसमें पहला है लिवान, जो मस्जिद के अंतर्गत खंभों वाला कक्ष होता है। फिर किवला। किवला मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए कक्ष की एक दीवार है जो सदैव मक्का स्थित काबा की दिशा में होती है। अब जो काबा है ना, वह सऊदी अरब में स्थित मक्का का एक घनाकार इमारत है जो मुस्लिम धर्म का पवित्र स्थल है। इसके चारों ओर सात बार परिक्रमा करने की रीति को तवाफ कहा जाता है। हज यात्रा के दौरान इस रिवाज को पूरा किया जाता है। मस्जिद का अगला अंग आता है मकसुरा। किवला के आखिरी सिरे को मकसुरा कहा जाता है। इसका प्रयोग प्रायः शाही व्यक्तियों और मौलवियों को करने का अधिकार था। आगे है सहन। सहन मस्जिद का आंगन है जहां मुस्लिम अनुयायी प्रार्थना के लिए एकत्रित होते हैं। ये थे मस्जिद Sthapatya के अंग। आगे बात करते हैं गिरजा घर के अंगों के बारे में। तो गिरजा घर ईसाइयों का प्रार्थना स्थल है। इसमें जो पल्पिट होता है वह एक ऊंचा स्थान है जहां से पादरी प्रार्थना करने वालों को संबोधित करते हैं। आगे है चांसेट। यह गिरजाघर में पादरियों के लिए आरक्षित क्षेत्र है जो पर्दे से घिरा होता है और यहीं मुख्य वेदी रखी जाती है। अगला है आइल। आइल गिरजाघर में दीवार और लोगों के बैठने के बीच में एक सकरी और पतली जगह होती है। भारत में पहला गिरजाघर केरल में पुर्तगालियों द्वारा 1510 ईस्वी में बनवाया गया था। चलिए अब आगे बात करते हैं यहूदियों के पूजा स्थल सिनेगॉग के बारे में। यहूदी धर्म का संस्थापक इब्राहिम को माना जाता है। इसके पुरोहित को रबी कहते हैं। यहूदियों के धर्म ग्रंथों के नाम है तोरा, तनाका और तालमुड। यहूदी धर्म भी एकेश्वरवादी है। इनका मानना है कि ईश्वर अपने संदेश पैगंबर के माध्यम से प्रेषित करता है। मूसा इनके प्रमुख पैगंबर हैं। आगे बात करते हैं गुरुद्वारे के बारे में। गुरुद्वारे के निर्माण में सिख शासकों ने कुछ अपनी नई शैली के तत्व भी डाले और कुछ अन्य तत्व मुगल Sthapatya से भी ग्रहण किए। सिख वास्तुकला में छतरियों की बहुलता, तांबे और कांसे से जड़े हुए धारीदार गुंबद तथा झरोखों का अत्यधिक प्रयोग देखने मिलता है। अमृतसर का स्वर्ण मंदिर एक बड़े सरोवर के मध्य में स्थित है और भूमि सतह से एक पक्के सेतु से जुड़ा हुआ है। चौथे सिख गुरु रामदास को अकबर ने भूमि प्रदान की थी। यहीं अमृतसर शहर का निर्माण हुआ। यहाँ पांचवें सिख गुरु अर्जुन देव ने स्वर्ण मंदिर का निर्माण किया। इसे पहले हरमंदिर साहब के नाम से जाना जाता था। इसकी नींव रखने का श्रेय एक कादरी सूफी संत मियां मीर को दिया जाता है। 1803 में महाराजा रणजीत सिंह ने इस गुरुद्वारे में संगमरमर से निर्माण कराया और लगभग 400 किलोग्राम सोने की परत चढ़वाई। तब से इसे स्वर्ण मंदिर के नाम से जाना जाने लगा।
चलिए अब आगे बात करते हैं अगियारी के बारे में। अगियारी पारसी धर्म का पूजा स्थल है। पारसी धर्म के संस्थापक जरथुष्ट्र को माना जाता है। यह एक ईश्वरवादी धर्म है। पारसी धर्म में लोग अहुर मजदा नामक ईश्वरीय शक्ति में विश्वास करते हैं। इनका पवित्र ग्रंथ है जेंदा अवेस्ता और इनका पवित्र चिन्ह है सरदों। अब विभिन्न धर्मों से संबंधित पूजा स्थलों की बात करने के बाद बात करते हैं विक्टोरिया कला या आधुनिक वास्तुकला की। विक्टोरिया कला शैली भारत में भारतीय और पश्चिमी वास्तुकला का समन्वय करती है। इसमें स्तंभ और टेरेसदार भवनों का अत्यधिक निर्माण किया गया है। 1911 में जब भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई, तब दिल्ली के प्रमुख वास्तुकार थे लुटियन और उनके सहयोग किया था एडवर्ड बेकर ने। लुटियन और एडवर्ड बेकर ने यूरोपीय शैली के भवनों के अनुरूप निर्माण कराया, जिसमें विशालकाय खिड़कियों का निर्माण उल्लेखनीय है। दिल्ली में स्थित इंडिया गेट का डिजाइन लुटियन ने ही तैयार किया है और युद्ध स्मारक के रूप में इसका निर्माण 1931 में पूरा हुआ। इसका निर्माण उन भारतीय सैनिकों की स्मृति में किया गया जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तथा अफगान युद्ध में शहीद हुए थे। यहाँ अमर जवान ज्योति स्मारक स्वतंत्रता के बाद बना था और यह 1971 में भारत पाक युद्ध में शहीद हुए भारतीय सैनिकों के सम्मान में बना। इसी तरह बॉम्बे में स्थित गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1924 में जॉर्ज विंटेट ने किया। इसका निर्माण ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज फिफ्थ तथा रानी मैरी के आगमन के सम्मान में हुआ था। अब वास्तुकला के क्षेत्र में ल्यूरी बेकर 1917 से 2007 का नाम बहुत प्रसिद्ध है। इन्होंने केरल में सामूहिक आवास का निर्माण के क्षेत्र में क्रांति लाई थी। गरीबों के वास्तुकार के रूप में प्रसिद्ध ल्यूरी बेकर अपने सिद्धांत में यह मानते थे कि भवनों को पर्यावरण के अनुरूप निर्मित करना चाहिए। इसमें जहां तक संभव हो निर्माण को स्थानीय सामग्रियों से निर्मित किया जाए। उन्होंने मकान के अंदर वायु संचार और प्रकाश की उपलब्धता पर बल दिया और इस निर्माण की प्रासंगिकता आज भी है, जहां हम एनवायरनमेंट फ्रेंडली बिल्डिंग्स बनाने की बात कर रहे हैं। और इसी के चलते ल्यूरी बेकर को वास्तुकला की क्रांति का अग्रदूत भी कहा जाता है। ये सारी बातें थी विक्टोरिया वास्तुकला की। अब आगे बात करते हैं स्तंभ कला के बारे में। इसमें उल्लेखनीय है अशोक के स्तंभ। अशोक के स्तंभ में शेर शक्ति का प्रतीक होने के साथ साथ शांत मुद्रा में इसलिए हैं कि वे शक्ति के साथ शांति का भी प्रतीक हैं। मौर्यकालीन स्तंभ चुनार बलुआ पत्थर से बने हैं और ये एकाश्म हैं, बिना किसी सहारे के खुले आसमान के नीचे खड़े हैं, जिनकी ऊंचाई लगभग 30 से 50 फीट तक की है और वजन 50 टन का है।
मौर्यकालीन स्तंभों की संरचना की बात करें तो स्तंभों के दो भाग हैं। पहले भाग को शीर्ष और दूसरे भाग को गावदुल माट कहते हैं। स्तंभों का आधार चौड़ा है जो क्रमशः ऊपर जाते जाते पतला होता जाता है। स्तंभों के शीर्ष पर एक चौकी या घंटे की आकृति होती है, जिसे अवांगमुखी कमल कहते हैं। इस चौकी के शीर्ष पर पशुओं की आकृति मिलती है, जैसे सांकिया में स्थित स्तंभ में हाथी तथा बिना पूंछ वाले सांड की पशु आकृति है। ये यूनानी कला का बना है तथा इसकी कंठी में प्राकृतिक चित्र बने हुए हैं। इसके अलावा बिहार के लौरिया नंदनगढ़ में स्थित स्तंभ में शेर बना हुआ है और इसकी चौकी में हंस बने हैं। यहाँ शेर वीरता और कर्मठता का प्रतीक है। आगे बिहार में रामपुरवा स्तंभ में शेर बना हुआ है तथा यूनानी कला का इसमें प्रभाव देखने मिलता है और इसकी चौकी में प्राकृतिक पौधे बने हैं और साथ ही एक वृषभ या बैल का बना हुआ स्तंभ भी है यहाँ पर। इसके अलावा मौर्यों का सबसे पहला स्तंभ है वैशाली में बना बखेड़ा स्तंभ। नेपाल में निगली हवा का स्तंभ भी स्थित है। नेपाल के लुम्बिनी में रुम्मिनदेई स्तंभ स्थित है। और सबसे प्रमुख बिहार के सारनाथ में जो स्तंभ है ना, उसमें चार शेर बने हुए हैं और इसकी शीर्ष चौकी के आधार पर दौड़ता हुआ एक घोड़ा, एक हाथी, एक सांड और एक शेर की आकृति बनी है। इस स्तंभ के शीर्ष पर बने चार शेर प्रतीकात्मक अर्थ रखते हैं, इसलिए यहाँ के चिन्ह को भारत का राज्य चिन्ह बनाया गया है। अब देखो, सारनाथ स्तंभ में जो चार शेर मौजूद है ना, वो चारों दिशाओं में शक्ति का प्रतीक है और यह अहिंसात्मक मुद्रा में उपस्थित है। मतलब भारत शांत स्वभाव के साथ साथ अहिंसा का प्रतिनिधित्व करता है, ना कि आक्रमणकारी दशा का। ये दर्शाता है कि भारत में शक्ति के साथ संयम है। यहाँ शक्ति धर्मचक्र अर्थात नैतिक मूल्यों से संचालित है, जहाँ मानव कल्याण प्रमुख लक्ष्य है और यही भारतीय संस्कृति की मूल भावना है। यह राष्ट्रीय चिन्ह भारत की विदेश नीति की भी व्याख्या करता है, जहाँ सबके साथ शांति स्थापित करने की बात की गई है और परमाणु शक्ति संपन्न होते हुए भी इसके प्रथम प्रयोग न करने की घोषणा करता है। इस तरह शक्ति और संयम का समन्वय आज भी मौजूद है। इस दृष्टि से यह राज्य चिन्ह भारतीय संस्कृति की निरंतरता को दर्शाता है। यही सांस्कृतिक निरंतरता भारतीय संस्कृति की विशेषता है, जो इसे विश्व की प्राचीन संस्कृतियों से अलग बनाती है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं कि अशोक के स्तंभों से संबंधित कौन-कौन से विवाद उपस्थित हैं। तो अशोक के जो स्तंभ है ना, उन्हें ईरानी स्तंभों की नकल कहा जाता है, क्योंकि ईरान के शासक ने स्तंभों का निर्माण कराया था तथा जिनके शीर्ष पर भी आकृतियां मौजूद थीं जो कि चमकदार स्तंभ थे। लेकिन हमारे अशोक के स्तंभ भी इस ईरानी स्तंभ से बिल्कुल अलग थे। इन्हें उनकी नकल कहा ही नहीं जा सकता, क्योंकि अशोक के स्तंभों में स्वरूपगत अंतर दिखाई देता है। अब कुछ इस प्रकार के अंतर देखने मिलते हैं कि अशोक के स्तंभ एकासमी थे, अर्थात एक ही पत्थर को तराश कर बनाए गए थे, जबकि ईरानियों के स्तंभ टुकड़ों को जोड़कर बनाए गए थे।
अशोक के स्तंभ बिना किसी सहारे के खुले आसमान के नीचे लगे हैं, जबकि ईरानी स्तंभ शासकीय भवनों में मिलते हैं और उन्हें किसी चौकी पर बनाया गया है। अशोक के स्तंभ नीचे से ऊपर की ओर क्रमशः पतले होते जाते हैं, जबकि ईरानी स्तंभों की चौड़ाई नीचे से ऊपर तक एक समान है। अशोक के स्तंभ के शीर्षों पर पशुओं की आकृति मिलती है, जबकि ईरानी स्तंभों पर मानव आकृतियां मिलती हैं। अब स्तंभों को चमकदार बनाने की बात करें तो यह तकनीक पहले से भारत में उपस्थित थी और आप स्तंभ सूत्र ग्रंथ में भी देख सकते हैं इसका वर्णन। इसी तरह भारत में मृत भांडों को चमकदार बनाने की पद्धति मौजूद थी। इस दृष्टि से चमकीला बनाने की विधि ईरान से नहीं ली गई थी, बल्कि यह भारत में ही मौजूद थी। तो हम देख सकते हैं कि अशोक के स्तंभों की गुणवत्ता ईरानी स्तंभों से कहीं अधिक देखने मिलती है। अब आगे बात करते हैं हेलियोडोरस के गरुड़ स्तंभ के बारे में। हेलियोडोरस इंडो ग्रीक शासक का राजदूत था, जो भारत में मौर्योत्तर काल में शुंग वंश के शासक भागभद्र के दरबार में विदिशा आया था और उसने मध्य प्रदेश के विदिशा में भागवत धर्म के सम्मान में गरुड़ स्तंभ की स्थापना की थी। अब आगे एक सांची के स्तंभ की भी बात कर लेते हैं। इसमें चार शेर हैं, इसमें घंटाकार आकृति नहीं है, चौकी के ऊपर हंस बना हुआ है और सांची में तोरण में बने हैं यह स्तंभ, मतलब स्तंभों के आसपास जो तोरण होता है उसमें। अब जो यहाँ हंस है वह भगवान बुद्ध के शिष्यों का प्रतीक है। सांची के स्तूप यूपी के बलुआ पत्थर से बने हैं। तो ये सारी बातें थी स्तंभ स्थापत्य कला की। चलिए अब आज का लेक्चर इतने ही रखते हैं। अगले लेक्चर में मिलेंगे तो अजंता एलोरा की गुफाओं तथा मूर्ति कलाओं के बारे में बात करेंगे। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा और अगले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। अभी के लिए चलता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for listening.